जय श्री राम, जय हनुमान, हर हर महादेव। 23 अप्रैल मंगलवार के दिन हमारे बजरंग बली जी का जन्मदिन है। इस दिन बजरंग बली जी का जन्म हुआ था। बहुत ही दुर्लभ संयोग में इस बार का हनुमान जी का जन्मदिन आया है। देखिए, मंगलवार के दिन ही उनका जन्म हुआ था और मंगलवार का दिन ही जो है वो बजरंग बली का माना जाता है। और इस बार का ये जो हनुमान जी का जन्म उत्सव आया है, ये भी मंगलवार के दिन ही है। तो इस दिन बहुत ही दुर्लभ संयोग बन रहा है। इस दिन के विशेष मनोकामना पूर्ति के उपाय हैं। आपने आज सुबह से लेके अभी तक बहुत सारे उपाय किए होंगे, लेकिन ये जो उपाय किए जाने हैं, ये शाम से लेकर रात तक किए जाने वाले उपाय हैं। इन उपायों को करके आप अपने जीवन की समस्याओं से छुटकारा पाएँ और अपने जीवन को खुशहाल बनाएँ। चलिए बात करते हैं सबसे पहले उपाय की। सबसे पहला उपाय जो है वो विशेष मनोकामना पूर्ति का उपाय है। इस उपाय को आप कर लेंगे तो आपकी जो भी मनोकामना होगी वो ज़रूर पूर्ण हो जाएगी, चाहे वो कैसी भी मनोकामना हो, बजरंगबली उसे ज़रूर पूर्ण करेंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, देखिए इसके लिए आप शाम से लेकर रात तक इस उपाय को कर सकते हैं। तो आपको जाना है बजरंगबली के मंदिर और अपने साथ में एक चीज़ लेकर जानी है मात्र, वो है क्या, एक सफ़ेद रंग का कागज़ लेकर चले जाइए, ठीक है। जब आप बजरंगबली के मंदिर में पहुंच जाएंगे तो आपको बजरंगबली के सामने बैठकर एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कर लेना है। उसके बाद हनुमान जी के सीधे पैर में जो सिंदूर लगा रहता है उसको आपको निकाल लेना है। अब जो आप एक सफ़ेद रंग का कागज़ लेकर गए हैं उस पर आपको त्रिशूल का निशान बना लेना है और एक विशेष नाम लेना है गतिमान जी का। जी हाँ दोस्तों, आपको त्रिशूल बनाना है सिंदूर से, उसके बाद गतिमान जी का नाम लेते हुए आपको हनुमान जी से अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करके अपने घर वापस आ जाना है। अब इस कागज़ के टुकड़े को जिसमें आपने त्रिशूल बनाया था उसे आपको अपने पूजा करने के स्थान पर रख देना है, यानी कि भगवान के पास रख देना है। रोज़ उसे धूप दीप दिखाना है। इस उपाय को आप कर लेंगे तो आपकी जो भी मनोकामना होगी उसे बजरंगबली और उनके छोटे भाई जो गतिमान है वो बहुत जल्दी पूरी कर देंगे। चलिए बात करते हैं दूसरे उपाय की। देखिए, बहुत प्रयास करने के बाद भी आप लोग कर्जा उतार नहीं पा रहे हैं तो आज के दिन आप लोग एक अचूक उपाय जरूर कीजिए। लाख प्रयास के बाद भी अगर कर्ज नहीं उतर पा रहा हो तो आज आप लोगों ने इस उपाय को कर लिया तो आपका कितना भी बड़ा कर्ज जो होगा वो उतरेगा ज़रूर। तो इसके लिए करना क्या है, ये उपाय भी आपको शाम से लेकर रात तक ही करना है। इसके लिए आपको एक आटे का चौमुखा दिया बनाना है। उसके बाद आपको इसमें तेल कौन सा डालना है, तो देखिए आपको इसमें तेल डालना है तिल्ली का तेल, याद रखिएगा तिल का तेल डालना है और चार रुई की लंबी बत्ती डाल देनी है, ठीक है। अब साथ में एक माचिस लीजिए और दीपक में आपको थोड़ी सी शक्कर यानी कि चीनी भी डाल देना है।
अब आप हनुमान जी के मंदिर में पहुंच जाएं। जब आप लोग हनुमान जी के मंदिर में पहुंच जाएंगे उसके बाद आपको इस दीपक को हनुमान जी के सामने रख कर जला देना है। जलाने के बाद आपको अपना नाम और गोत्र ले लेना है और बाबा से अपने घर से कर्ज दूर करने की मनोकामना यानी कि प्रार्थना कर लेनी है। उसके बाद आपको हनुमान जी के सामने बैठकर एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कर लेना है। इस उपाय को यदि आपने कर लिया तो आपके ऊपर जितना भी कर्ज होगा वो चुकेगा जरूर। एक बार करते ही आपके घर से कर्ज मुक्ति हो जाएगी। चलिए बात करते हैं तीसरे उपाय की। देखिए, जिनके यहाँ रुपया पैसा आ ही नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा परेशान है, लक्ष्मी की बहुत ज़्यादा कमी है, तो आज मंगलवार और हनुमान जी का दिन है। आज के दिन आप लोगों को एक विशेष उपाय जरूर करना चाहिए। और वो उपाय क्या है? वो उपाय ये है कि आपको एक लेना है मीठा पान। जी हाँ, साथ में एक नारियल ले लें। नारियल पर आपको मौली धागा लपेट देना है और साथ में एक सिक्का रख लें और एक जनेऊ भी रखना है। अब आप लोग पहुंच जाएं हनुमान जी के मंदिर। जब आप लोग हनुमान जी के मंदिर में पहुंच जाएंगे तब आपको ये नारियल, पान और जनेऊ और सिक्का हनुमान जी के चरणों में रख देना है। अपना नाम और गोत्र ले लेना है। उसके बाद आपको एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कर लेना है और हनुमान जी से अपने घर से धन की समस्या दूर करने की प्रार्थना कर लेनी है। इस उपाय को आप करेंगे तो आपके घर से धन की समस्या दूर हो जाएगी और आपके घर में लक्ष्मी का आगमन हो जाएगा। चलिए बात करते हैं चौथे उपाय की। चौथा उपाय उन लोगों के लिए है जिनके यहाँ बीमारियाँ बहुत ज़्यादा बनी हुई हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा बीमार है उसके लिए इस उपाय को किया जा सकता है। एक बेल पत्र लेनी है, दो शमी पत्र लेनी है, ठीक है। बीच की पत्ती में पीला चंदन लगाना है और अगल बगल की पत्ती में लाल चंदन लगाना है। अब आप लोग पहुंच जाएं शिव जी के मंदिर शिवालय। जब आप लोग शिवालय में पहुंच जाएंगे तो शिव जी के ऊपर आपको इस बेल पत्री को समर्पित करना है। समर्पित कैसे करेंगे? बेलपत्री में जहाँ पर आपने लाल चंदन की बिंदी लगाई है वहाँ पर आपको एक एक शमी पत्र रख लेना है। अपने सीधे हाथ में उस बेलपत्री को रख कर जिस भी व्यक्ति के लिए आप कर रहे हैं उसका नाम और गोत्र लें और फिर ये बेलपत्री बाबा को समर्पित कर दें। जब आप बाबा को बेलपत्र समर्पित करेंगे उस समय आपको लेना है एक विशेष नाम। जी हाँ, आपको हनुमान जी के सबसे छोटे भाई गतिमान जी का नाम लेना है और उनसे रोग मुक्ति की प्रार्थना करके बेलपत्री बाबा को समर्पित कर दें। ऐसा करने से जो व्यक्ति बीमार रहता है वो बहुत जल्दी स्वस्थ हो जाएगा, उसे दवाइयाँ लगने लग जाएंगी। चलिए बात करते हैं अगले उपाय की।
ये उपाय उनके लिए है जिनकी नौकरी नहीं लग पा रही है या फिर जिनकी शादी नहीं हो पा रही है। तो देखिए, आज रात को ठीक नौ बजे आपको ये उपाय करना है। इसके लिए करना क्या है, देखिए, इसके लिए आपको एक लेना है तांबे का लोटा, उसको पूरा जल से भर लेना है। भरने के बाद उसमें एक सिक्का डाल दें, एक का, दो का, पाँच का, दस का, कितने का भी सिक्का हो सकता है, और एक डाल दें उसके अंदर लौंग। ये उपाय आपको अपने घर के पूजा मंदिर में अपने घर के भगवान के सामने बैठकर करना है, जहाँ पर बजरंगबली की फ़ोटो हो उनके सामने आपको एक शुद्ध घी का दीपक जला लेना है। दीपक में बत्ती आपको गोल डालनी है और शुद्ध घी डालने के बाद दीपक जला लें। जलाने के बाद इस पानी के लोटे को भी अपने सामने रख लें। रखने के बाद एक आसन बिछा लें। उसके बाद आपको आसन के ऊपर बैठ जाना है। बैठने के बाद हनुमान चालीसा का पाठ आपको लगातार ग्यारह बार करना है। जी हाँ दोस्तों, ग्यारह बार आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। जब ग्यारह बार आप लोग हनुमान चालीसा का पाठ कर लें, उसके बाद आपको ये जो जल का लोटा है, अब इसको क्या करना है आप लोग ध्यान से सुनिए। देखिए, ये जो जल का लोटा है, इसमें से थोड़ा सा जल आपको पी लेना है और बाकी का बचा हुआ जल आपको अपने पूरे घर में छिड़क देना है। छिड़कने के बाद जो थोड़ा सा जल बचा हुआ रहेगा उसे आपको किसी पौधे में डाल देना है। अब जो इसके अंदर सिक्का था उसे आपको उठाकर अपने धन रखने के स्थान में रख देना है। ऐसा करने से भी आपके यहाँ धन की बरकत बनी रहेगी। इसके बाद जो लौंग है इसको आप संभाल कर रख लीजिए और जब भी आप किसी नौकरी, एग्ज़ाम या इंटरव्यू के लिए जाएं या अपने विवाह की बात करने के लिए जाएं, उस समय आपको इस लौंग को अपने मुंह में रख कर जाना है। आप विश्वास कीजिए, आपकी जो भी मनोकामना होगी वो ग्यारह दिन के अंदर पूरी हो जाएगी। बहुत ही अचूक और शक्तिशाली उपाय है। देखिए, इस उपाय को एकदम समय से और एकदम नियम से करना है। इस उपाय को करते ही आपकी सभी मनोकामना पूरी हो जाएंगी। बजरंग बली आपके सभी संकट, सभी कष्टों को काटेंगे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी कर देंगे। तो देखिए, आज हनुमान जयंती के दिन किए जाने वाले विशेष उपाय हैं। ऐसा मौका आपको बार बार नहीं मिलेगा, क्योंकि मंगलवार के दिन हनुमान जी का जन्मदिन रहता है और मंगलवार के दिन ही उनका हनुमान जी का जन्म उत्सव पड़ा है। तो बहुत ही दुर्लभ संयोग बन रहा है। इस मौके को आप लोग अपने हाथों से जाने न दें। इस दिन आप लोगों ने दिन भर भले ही छोटे छोटे उपाय किए हों, लेकिन शाम से लेकर रात तक आज आपको इन उपायों को जरूर करना चाहिए। आपकी सभी मनोकामनाएं जरूर पूर्ण होंगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय श्री राम, जय हनुमान। बना दे सबके बिगड़े काम।